तो गाइस तारक मेहता में जेठालाल की दुकान पर चल रहा है एक स्कीम जिसमें पाँच हज़ार की शॉपिंग पर मिल रहा है एक कूपन और वो कूपन में एक कार इनाम मिल सकती है। और ये जो स्टोरी है उसकी शुरुआत ही हुई थी जब जेठालाल और बबीता जी कार लेने की बात कर रहे होते हैं और तभी ये स्कीम आ जाती है जेठालाल की शॉप पर। और जेठालाल को यही लगता है कि ये कार तो बबीता जी ही जीत सकती हैं। लेकिन यहाँ पर गड़ा इलेक्ट्रॉनिक्स में अपकमिंग एपिसोड में ट्विस्ट आने वाला है कि बबीता जी को छोड़कर पूरी गोकुलधाम सोसाइटी गड़ा इलेक्ट्रॉनिक्स में नहीं पहुँचती। और ये देख करके बबीता जी तो आई ही नहीं है जिसका जेठालाल को सबसे ज़्यादा इंतज़ार था तो जेठालाल को काफ़ी ज़्यादा हैरान हो जाता है, क्योंकि जेठालाल तो यही सोचे बैठा है कि बबीता जी वो कार जीतेंगी। अब जेठालाल को लगता है कि भाई बबीता जी क्यों नहीं आई? तो गोकुलधाम वाले बताते हैं कि बबीता को क्योंकि काम आ गया था इसलिए वो नहीं आई। लेकिन हाँ उन्होंने बोला था कि वो पूरी कोशिश करेंगे कि काम खत्म होते ही वो गड़ा इलेक्ट्रॉनिक्स पहुंचे। अब दोस्तों, मुझे तो यही लगता है कि बबीता जी गड़ा इलेक्ट्रॉनिक्स ज़रूर पहुंचेंगी, लेकिन तब तक काफ़ी देर हो चुकी होगी क्योंकि वो सारे कूपन खत्म हो चुके होंगे। और फिर जेठालाल ट्राई करेगा कि कैसे ना कैसे करके वो बबीता जी को एक कूपन प्रोवाइड करे। बाकी दोस्तों, इसी तरह की और भी अपडेट्स के लिए रियल टॉक को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना और नोटिफिकेशन बेल भी ऑन कर देना, क्योंकि यहाँ पर तारक मेहता से जुड़ी ही अपडेट्स आपको मिलने वाली हैं।